Good morning guys, Diwali है फेस्टिवल ऑफ लाइट्स और इस साल diwali जो है हमारे लिए बहुत ज़्यादा खुशियाँ लेकर आई है, क्योंकि इस बार इस साल हमारे पास हमारी छोटी सी लक्ष्मी जी आ गई हैं, देविका। मुझे लगता है कि सबके ही घरों में शायद न्यू बेडशीट बिछाने का ट्रेंड होगा। मतलब मैं तो हर साल अपने एटलीस्ट एक या दो रूम्स के लिए न्यू बेडशीट ज़रूर लेकर आती हूँ। तो ये जो बेडशीट है ये मेरे भाई और भाभी ने गिफ्ट करी थी इस diwali, तो मुझे लगा ये सबसे बढ़िया मौका है, मेरी फेवरेट चीज़ है, तो फटाफट से मैं इसको आज ही बिछा लेती हूँ diwali वाले दिन। तो ये हमने जो है डेकोरेट कर दिया था। एंड ये आप देख रहे हो ना जो कॉट में ये मेरा स्कार्फ है, तो ये ऑलमोस्ट बेडशीट से मैच ही कर रहा था, तो मैंने इसीलिए बिछा दिया। तो सुबह सुबह मेरा यही काम होता है कि बेडशीट ठीक करना। तो आज न्यू बेडशीट थी और ये रूम में बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं है, सिंपल सिंपल सा बस क्लीन बेडशीट करी है। मुझे लगता है नीट एंड क्लीन रूम होता है वैसे ही बहुत साफ़ सुथरा सुंदर लगता है। ये जो रूम है यहाँ पर बहुत ज़्यादा कुछ डेकोरेटेड या बहुत ज़्यादा शो पीसेस नहीं रखे हुए थे। तो मेरे ड्राइंग रूम में ना ये स्टार और मून का एक लैंप है, ये रखा हुआ था, तो मैंने ये उठा के यहाँ पर रख दिया क्योंकि आज मैं ड्राइंग रूम में भी कुछ चेंज करने वाली हूँ। ये हुक्स हैं बहुत बढ़िया, ये दीवार पे जो है चिपक जाते हैं। और मैं ये ना एक हैंगिंग लेकर आई थी लोकल मार्केट से ही, बहुत सस्ती सी एक सौ अस्सी रुपये की मुझे मिली और ये बड़ी सुंदर लग रही थी, विंड चाइम जैसी है, अगर आप इसको बीच में लटका दो तो ये बजती है। अब मैं बना रही थी upma, क्योंकि मॉर्निंग है, ब्रेकफास्ट टाइम है, तो विराज अभी सोया हुआ था, तो फटाफट हमने सोचा हम ब्रेकफास्ट कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर डाली है राई थोड़ी सी ऑयल में, बहुत सिंपल तरीके से upma बनाती हूँ मैं। इसमें मूंगफली है, प्याज है, काजू है, कड़ी पत्ता, धनिया, हरी मिर्च और थोड़ा सा गार्लिक है। गार्लिक आपकी चॉइस होती है, मुझे एक्चुअली गार्लिक का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। हल्दी है, नमक है और मैं इसमें डाल रही हूँ हींग और काली मिर्च। बहुत सारे स्पाइसेस और बहुत कुछ जो है अगड़म शगड़म मैं नहीं ऐड करती, बड़ा सिंपल सिंपल सा इसको रखती हूँ। तड़का रेडी हो जाता है। बहुत सारे लोग सूजी को रोस्ट कर कर डालते हैं, मैं क्या करती हूँ तड़का बनाने के बाद सूजी को डाल के और फिर इसमें अच्छे से चला देती हूँ। इसका एक छोटा सा बेनिफिट जो मुझे लगता है ना, वो ये लगता है कि सूजी ना मसालों के साथ बहुत अच्छा फ्लेवर पकड़ लेती है। उसके बाद जितनी सूजी आप डालते हो उसका डबल आपको पानी डालना होता है, यानी एक कटोरी सूजी है तो दो कटोरी पानी, अगर दो कटोरी सूजी है तो चार कटोरी पानी। बस इसको आप जब चलाते रहते हैं तो ये अपने आप पैन को छोड़ देता है, आपको आइडिया लग जाता है रेडी हो गया। बस विक्रांत को सर्व कर दिया था। ये विक्रांत की गोदी में होती है सुबह सुबह। आजकल बहुत पापा बेटी टाइम बहुत ज़्यादा चलता है, तो इसको भी जो है विक्रांत के पास ही छोड़ा हुआ था, विराज सो रहा था। ये मैंने मंगाए हैं अमेज़ोन से, ये मुझे अच्छे मिले हैं, अच्छी डील है। और ये Tulip के फ्लावर्स का पैक था, तो मुझे ना एक्चुअली कुछ वाइट चाहिए था और मेरे घर में ये जो आर्टिफिशियल फ्लावर्स वाला जो ट्रेंड है ना ये नहीं था, तो मुझे लगा चलो ये चेंज करते हैं और इस बार जो है ड्राइंग रूम में ये लगाते हैं। एंट्रेंस पे ये गणेश जी हैं, तो यहाँ पर मैंने एक फेरी लाइट थी उसको जो है रैप कर दिया था इनके आसपास एंड इसको जो है बहुत अच्छे से रैप करके इसको जब चलाया बहुत सुंदर लग रहा था। फिर बच्चों को पार्क लेकर गए थे धूप सिकाने के लिए। ये डिफरेंट पार्क है एक्चुअली, जिस सोसाइटी में हम पहले रहते थे ना ये वहाँ का पार्क है।
तो विराज जब छोटा था तो हम दूसरी जगह रहा करते थे, तो वहाँ पर हम उसको ले गए थे तो बड़ा खुश हो रहा था। यहाँ पर झूले बहुत अच्छे थे और अच्छी हवा थी, अच्छी धूप थी, तो विराज का भी चेंज हो गया। सेम जगह ले जाते ले जाते बच्चे भी बोर हो जाते हैं। उसके बाद हम घर आए फटाफट। उसके बाद मेरा एक पैकेज डिलीवर होना था, ये मैंने सीनरीज़ मंगाई थी। तो मुझे लगता है प्लेन वॉल पे ना अगर सिंपल सीनरीज़ आप टांग दो तो बहुत अच्छी लगती है। और मेरे मंदिर के सामने वाली जो वॉल है ना वो खाली है, मुझे हमेशा ही वो खाली लगती थी और लगता था कुछ चेंज करना चाहिए। और वो एक सीनरी, वो चार सीनरी का सेट लगाने से, ये भी अमेज़ोन से ही मंगाया था, तो ये बहुत ही जो है लुक अच्छी हो गई इसकी। उसके बाद मैंने करी लंच की प्रिपरेशन, तो मैंने बनाए bedmipoori और आलू, लेकिन आज आलू ना डिफरेंट तरीके से बना रहे हैं। तो मैंने बेबी पटेटोज़ लिए थे और मसालों के लिए, ग्रेवी के लिए वही है, लहसुन, प्याज, अदरक, टमाटर, मिर्च। इसमें सरसों के तेल में ही तड़का लगाऊंगी क्योंकि bedmipoori के आलू जो होते हैं ना वो सरसों के तेल में बहुत अच्छे लगते हैं। तो जब तक हम ग्रेवी बना रहे हैं तब तक इन्हें हम फ्राई करने रख देंगे, इन्हें बॉईल नहीं कर रहे, फ्राई कर रहे हैं। उसके बाद में आप प्याज को अच्छे से भून लोगे तो साथ में आप ऐड कर देना टमाटो की प्यूरी। नमक डाल रही हूँ मैं, मैं इसमें डालूँगी देगी मिर्च, साथ ही साथ इसमें ऐड कर रही हूँ हरा धनिया का पाउडर और ये काली मिर्च और हींग थोड़ी सी ज़्यादा रखेंगे हम क्योंकि हींग का फ्लेवर जो है ना बहुत अच्छा आता है bedmipoori वाले आलू में, तो हींग थोड़ी सी ज़्यादा रखते हैं, हींग और काली मिर्च। और ये आलू फ्राई हो गए थे। फिर उसके बाद आलू को आपने जब ग्रेवी आपको लगे कि तेल छोड़ रही है एंड रेडी हो रहा है मसाला, उसके बाद आप इसमें आलू को डाल दो। अभी पानी नहीं ऐड कर रही हूँ, पानी आप बाद में ऐड करना, पहले आप आलू को इसमें अच्छे से चला लो। और फिर जब आपको लगे ना कि हाँ अब आलू अच्छे से चल गए हैं इसके अंदर, उसके बाद आप इसमें एक कटोरी पानी डाल दो। ग्रेवी या फिर तरी आपकी अपनी चॉइस पर है, आपको कितनी पतली चाहिए। हमारे यहाँ थोड़े रस्म से चलते हैं इसलिए। bedmipoori आलू जो है वो बहुत टेस्टी होते हैं और उसको बनाने का सबसे आसान तरीका मिल गया कि bedmipoori का ना आटा मिलने लग गया मार्केट में। तो ये जो नॉर्मल आटा और ये वाला आटा है ना, आप मिक्स करके बनाओगे तो पूड़ी थोड़ी ज़्यादा अच्छी बनती है मेरे हिसाब से, अदरवाइज़ आप डायरेक्ट भी इसे गूंद सकते हो। आलू हमारे रेडी हो गए थे बढ़िया एकदम, और ग्रेवी जैसी हम लोग खाते हैं वैसी आप पतली भी बना सकते हो। और बस फिर मैंने पूड़ी वगैरह तल ली थी। और मैं जो आपको कह रही थी ना कि bedmipoori में नॉर्मल आटा मिक्स कर लो तो वो थोड़ी अच्छी बन जाती है, और ऐसा मुझे लगता है। आ, बाकी आलू हमारी पूड़ी बहुत अच्छी लग रही थी और बहुत ही टेस्टी बनी थी, तो मैंने कहा चलो आपको फाइनल प्लेट दिखाती हूँ। फिर ये दोनों बच्चे ना सो गए थे, स्पेशली विराज तो सो ही गया था, ये तो फिर भी उठी हुई थी। और इसकी कॉट मैं अपनी किचन के पास खिसका लेती हूँ। अब मैं बना रही हूँ gulab jamun. I think gulab jamun जो है सबको बहुत अच्छे लगते होंगे, ऐसा रेयर ही कोई होगा जिन्हें gulabjamun नहीं अच्छे लगते होंगे। तो आपको फ्रेश पनीर लेना है, उसको ग्रेट करना है। मैंने मावा या खोया या इस तरह से कुछ यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि पनीर मोस्टली होता है सबके घर में। ये पिसी हुई चीनी है, आप पिसी हुई चीनी यूज़ करना। बारीक वाली सूजी है और ये है एक करछी मैदा। उसके बाद मैं बेकिंग सोडा यूज़ कर रही हूँ, थोड़े फूल जाते हैं इससे अच्छे, बिल्कुल दो चुटकी जितना। इसको अच्छे से नीड कर लेंगे।
उसके बाद एक चम्मच घी डालेंगे ना तो डो बहुत अच्छे से आपस में बाइंड हो जाता है। तो ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है, तो आपकी मर्ज़ी आप घी ऐड करें नहीं करें। एंड बस ये जो डो है ये सॉफ्ट सा बन जाता है। अब एक प्लेट में मैंने थोड़ा सा पानी रखा है, आप देख रहे हो। पानी इसलिए कि जो है वो चिपके नहीं। लड्डू बनाते समय भी आपने देखा होगा मैं कभी-कभी पानी यूज़ करती हूँ, घी भी यूज़ कर सकते हैं। जो gulabjamun है ना उसमें क्रैक नहीं आने चाहिए। अगर क्रैक आ रहे हैं मीन्स आपका आटा अच्छे से नीडेड नहीं है, तो उसको अच्छे से गूंदना है और बिल्कुल स्मूथ होने चाहिए। एक भी क्रैक हुआ तो ये ख़राब हो जाएंगे और फ्राई करते समय ये फटेंगे भी। साथ ही साथ अगर ये ठीक से फ्राई हो भी गए मान लीजिए तो बिल्कुल जो है चाशनी में जाके बेकार हो जाएंगे। तो मीन वाइल जो मैं उन्हें फ्राई करूँगी ना, मैं चाशनी बना रही हूँ। तो मैंने लिया है यहाँ पे तीन कप पानी और मैं डेढ़ कप चीनी डाल रही हूँ। आप चीनी ज़्यादा भी डाल सकते हो। मैं एक तार वाली चाशनी नहीं बना रही हूँ, मैं बहुत पतली चाशनी बना रही हूँ, इसलिए मैंने कम चीनी ली है। आप ज़्यादा भी ले सकते हो। केसर डालना है उसके कलर के लिए, अदरवाइज़ बहुत सारे लोग केसर प्रेफर नहीं करते हैं, सिंपल चाशनी बनाते हैं, तो वैसे भी आप कर सकते हो। फ्राई करोगे तो ये ऐसे गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे। सिम पे ही फ्राई करिएगा ताकि अंदर से अच्छे से पक जाएं। उसके बाद इन्हें चाशनी के अंदर डाल दीजिए। रूम टेम्परेचर पर चाशनी हो उसमें डालिए या गर्म में डालिए, दोनों में आपकी ही चॉइस है। और ये बहुत अच्छे बने थे, बहुत सॉफ्ट, इतने सॉफ्ट बने थे कि बिल्कुल ये मुंह में जाते ही मेल्ट हो रहे थे, बहुत अच्छे लग रहे थे और सबको बहुत पसंद भी आए। तो ये टेस्टी थे, आप ट्राई करना इस रेसिपी से। घर में सब कुछ ही अवेलेबल होता है, बहुत ईजीली बन जाएंगे। उसके बाद हम जो है बाहर का नज़ारा देखने गए थे। इतना सुंदर लगता है ना यहाँ पे, मैं मतलब कैमरा मेरा जस्टिस नहीं कर पा रहा है सच में, बहुत सुंदर लग रहा था। और ये पापा बेटा दोनों शाम को ही जो है पटाखों में लग गए। फिर इसे मैंने इसे और देविका को जल्दी जल्दी रेडी किया क्योंकि पूजा का टाइम हो रहा था। और पूजा के टाइम पर ये जो है ना, ये बदमाश देखो बैठ के अपनी काजू की कतली खा रहा है। इसको मिठाई बहुत पसंद आ रही थी तो ये थाली में से ही उठाया जा रहा था बार बार। तो मैंने कहा चलो तुम अपनी अलग से लेकर बैठो। और बहुत अच्छे से बैठकर पूजा एंजॉय कर रहा था। और लक्ष्मी गणेश जी लाई थी मैं, छोटू से बड़े प्यारे से थे ये। और टीका वीका लगवा के एकदम अच्छे से विराज ने बहुत अच्छे से पूजा अटेंड करी। और ये हमारी छुटकी तो सो ही गई थी बीच में। फिर उसके बाद बस इसकी भी हमने हाथ वाथ जुड़वा के करा। बहुत अच्छा लग रहा था इस बार ना फेस्टिवल, सच में हर बार लगता है बट इस बार तो मतलब अलग सा ही फीलिंग था मेरे मन में। और फिर बस बाहर के हमने दिए वगैरह जलाए। और फेस्टिवल ऑफ लाइट्स है, बिना दियों के तो इनकम्प्लीट है। ये मिट्टी के दिए लगते ही बड़े अच्छे हैं। फिर बस थोड़ा फ़ोटो सेशन वगैरह किया हमने, आपने रील्स तो देखी ही होंगी। और बस विराज को थोड़े से फुलझड़ी वगैरह वाले पटाखे हमने जलवाए। ज़्यादा बहुत ज़्यादा बम या गोला बम इस तरह नहीं लाए थे, सिंपल से लगाए थे। और देखकर इतनी खुशी हो रही थी ना, मतलब पिछले साल तक विराज इतना इंटरेस्टेड नहीं रहता था फेस्टिवल्स में, इस साल सारे फेस्टिवल्स में बहुत अच्छे से पार्टिसिपेट कर रहा है, तो बड़ा मज़ा आ रहा था। नेक्स्ट ईयर देविका भी करेगी। फायरवर्क्स हो रहे थे लेट नाइट ना, तो ये <laughs> मैंने वीडियो शूट कर लिया आप लोगों को दिखाने के लिए। इतना एक्साइटेड था ये लड़का कि बहुत ही ज़्यादा खुश। और सो आई होप हमारे सेलिब्रेशंस, हमारे छोटे छोटे मोमेंट्स आपको अच्छे लगे होंगे।
आप कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताना। एंड बाकी मैं अपना प्यार, अपना वर्चुअल हग और बहुत बहुत सारी प्रेयर्स और ब्लेसिंग्स आपको भेज रही हूँ इस व्लॉग के थ्रू, क्योंकि आप मेरी family की तरह हैं एंड मैं आपसे सच में दिल से प्यार करती हूँ। जल्दी से मिलते हैं अगले व्लॉग में, अपना ध्यान रखिएगा, बाय।